दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आप सभी को सात ऐसी टिप्स बताऊंगा स्टडी की जिनकी हेल्प से आप ज़्यादा प्रोडक्टिविटी के साथ स्टडी कर पाएंगे और बहुत ही आसानी से आप पढ़ पाएंगे और बहुत ही अच्छे आपके मार्क्स आ पाएंगे। सो अपनी प्रोडक्टिविटी को आप बढ़ा सकते हैं इन Study Tips की हेल्प से और फाइनली अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। तो हे दोस्तों, मैं हूं हर्षित और आप देख रहे हैं Harujj TV YouTube channel. आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक कर देना और ऐसी इंपॉर्टेंट अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और टारगेट रखते हैं हम टू थाउजेंड लाइक्स का। सो दोस्तों देखो, सिंपली हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है आज के टाइम पे कि हम सही स्ट्रैटेजीज़ का, सही टिप्स का यूज़ करें जिनकी हेल्प से हम पढ़ाई करके अच्छे मार्क्स ला सकें। क्योंकि देखो ऐसे ही अंधाधुंध पढ़े जाने से आज के टाइम पे मार्क्स आते नहीं हैं। आज के टाइम पे वो ज़माना है कि लोग एक महीना पहले पढ़ के भी बहुत अच्छे मार्क्स ले आते हैं और जो लोग काफ़ी टाइम से ऐसे ही पढ़ते हैं अंधाधुंध, उनके अच्छे मार्क्स नहीं आ पाते। तो सही टिप्स का होना ज़रूर से पता, सही टिप्स का ज़रूर से पता होना ज़रूरी है, राइट। सो आज इस वीडियो में मैं ऐसे ही आपको स्मार्ट टिप बताने वाला हूँ सात, जिनकी हेल्प से आप ज़्यादा प्रोडक्टिविटी के साथ पढ़ पाएंगे।
दोस्तों आप देख सकते होंगे ये बेसिकली हमारा ऑफिशियल स्टोर है। नीचे डिस्क्रिप्शन में कमेंट सेक्शन में लिंक है, यहाँ पे आके आप डायरेक्टली मुझसे कंसल्ट कर सकते हैं। अगर अपनी किसी चीज़ के रिगार्डिंग मुझसे एडवाइस लेना चाहते हैं तो एक क्वेश्चन के सिक्सटी नाइन रुपीज़ में सिर्फ आप एडवाइस ले सकते हैं और टू के लिए नाइन्टी नाइन और तीन क्वेश्चन के लिए वन सिक्सटी नाइन रुपीज़ सिर्फ। इसके अलावा और भी जो सर्विसेज हैं उनको भी आप परचेज कर सकते हैं और आप किसी भी चीज़ से इसकी पेमेंट कर सकते हैं अपने बैंक अकाउंट से या फिर किसी भी पेमेंट ऐप से, गूगल पे, पेटीएम वगैरह किसी से भी। सो अगर आप परचेज करना चाहते हो तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप हमें भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और मेरी कंसल्टेशन सर्विसेज ले सकते हैं।
दोस्तों चलिए अब देखते हैं हमारी सबसे पहले टिप। तो दोस्तों जो हमारी सबसे पहले टिप है वो है add variety to your ways of learning. देखिए आपको क्या करना चाहिए कि आपको जो अपनी पढ़ाई है उसमें जो आपके पढ़ने के जो तरीके हैं ना उनमें वैरायटी ऐड करो। कैसे वैरायटी ऐड करो, इसका क्या मतलब है? देखो नॉर्मली होता क्या है, स्टूडेंट्स क्या करते हैं, एक बुक होती है उनके पास या कोई भी चीज़, उसी में से पढ़ते रहते हैं पढ़ते रहते हैं, तो वो ना बड़ा मोनोटोनस सा हो जाता है और बहुत ही ज़्यादा बोरिंग सी चीज़ हो जाती है वो कि भैया आपने मान लो कोई चीज़ है, आप उसको पढ़े ही जा रहे हो पढ़े ही जा रहे हो। बेसिकली होता क्या है कि मान लो हमारे पास में कोई स्टडी मटेरियल है, हम उसे ही बार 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 पढ़े जा रहे हैं, तो वो बोरिंग सा लगने लगता है। तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए कि अपने जो लर्निंग है उसमें वैरायटी लानी चाहिए। जैसे फॉर एन एग्जांपल अभी आपने बुक से पढ़ लिया तो थोड़ा सा उस पर कोई और यहाँ पे ऑनलाइन आर्टिकल्स पढ़ लो उसी टॉपिक पे जिसमें एग्जांपल दे रखे हो। इसके अलावा कुछ उसकी वीडियोस देखो जिससे वो और अच्छे से समझ में आए। इसके अलावा किसी से उसके बारे में डिस्कशन करो। इसके अलावा और कोई बुक्स देखो जहाँ पे कहीं उसका रिप्रेजेंटेशन हो या कुछ ऐसा हो जिससे कि उस टॉपिक को समझने में आपको क्लियरिटी आए, है ना। तो उसके आपको अलग अलग पर्सपेक्टिव पता चलेंगे टॉपिक्स के, तो वहाँ पे आप बोर भी नहीं होगे और उसके अंदर क्या होगा कि उसकी जो वेज ऑफ लर्निंग है वो बड़ी अच्छी हो जाएगी आपके लिए। अब आप गलती ये करते हो कि एक ही किताब को ली और ये टॉपिक है उसको बार बार रटे जा रहे हो रटे जा रहे हो, अरे उसमें से समझ में नहीं आ रहा तो दूसरे तरीके अपनाओ ना, वीडियोस देखो, किसी से पूछो, कुछ और आर्टिकल्स पढ़ो, दूसरी किताबें देखो, क्या पता उसमें से कुछ अच्छे पॉइंट समझ में आ जाए। तो ये बात हमेशा याद रखो कि एक ही चीज़ पे चिपकने की बजाय अपनी लर्निंग में वैरायटी लेके आओ, राइट।
इसके बाद गाइस जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है वो है जगल बिटवीन द सब्जेक्ट। अब देखिए आपको क्या करना चाहिए, आपको जगलिंग करनी चाहिए सब्जेक्ट्स के बीच में। कैसे मैं बताता हूँ। फॉर एन एग्जाम्पल, अभी मैं पकड़ के चलता हूँ एग्जाम्पल के लिए, मान लो आपके पास 3 सब्जेक्ट है, फिजिक्स, chemistry, मैथ्स। आपके पास अलग अलग हो सकते हैं, आप कॉमर्स, आर्ट किसी भी फील्ड के हो सकते हैं। मैं एग्जाम्पल के लिए फिजिक्स, chemistry और मैथ्स पकड़ के चलता हूँ। मान लो मेरे 3 exam है, फिजिक्स, chemistry, मैथ्स मेरे सब्जेक्ट है। तो एक तरीका तो ये है पुराना जो स्टूडेंट्स करते हैं कि मान लो फिजिक्स का पेपर पहले है तो बस पूरे दिन फिजिक्स ही पढ़ेंगे जब तक वो पेपर नहीं होगा, फिजिक्स फिजिक्स फिजिक्स। ये तरीका गलत है, क्योंकि जब आप ऐसे करते हो तो माइंड कहीं ना कहीं बोर होने लगता है। हर चीज़ की एक लिमिट होती है गाइस। भले ही आपका फिजिक्स फेवरेट सब्जेक्ट भी हो, फिर भी आप उसे पढ़ के बोर हो जाओगे, क्योंकि आप बार बार माइंड को वही चीज़ दे रहे हो। आपको क्या करना चाहिए कि अपने जो सब्जेक्ट हैं, मान लो आज का दिन है सुबह से लेकर शाम तक फिजिक्स, chemistry, मैथ है, तो ये डिसाइड कर लो कि चलो भाई एक टॉपिक जो है फिजिक्स का पढ़ लेंगे, उसके बाद जो है थोड़ी देर रुकेंगे 5-10 मिनट, उसके बाद एक टॉपिक chemistry का पढ़ लेंगे, उसके बाद थोड़ी देर रुकेंगे और उसके बाद एक टॉपिक जो है मैथ्स का पढ़ लेंगे, राइट। उसके बाद इसमें आप कर क्या सकते हो कि मान लो आपकी chemistry वीक है या chemistry में आपने अभी कम पढ़ा है, तो chemistry को जो है ज़्यादा ऑप्शन दे दो। पहले फिजिक्स पढ़ ली, फिर chemistry पढ़ ली, फिर मैथ पढ़ ली, फिर chemistry पढ़ ली, फिर फिजिक्स पढ़ ली, फिर chemistry पढ़ ली, फिर मैथ पढ़ ली। तो chemistry को थोड़ा ज़्यादा टाइम दे दो जो वीक है। पर इससे क्या होगा ना, जब आप सब्जेक्ट्स में जब जगलिंग करेंगे तो वहाँ पे आपको पढ़ने में काफ़ी आसानी होगी और आपकी बोरियत नहीं होगी और आपका इंटरेस्ट बना रहेगा। ये बहुत ही इफेक्टिव टिप है, आप करके देखना। नेक्स्ट जो गाइस हमारी टिप है वो है क्लियर ऑफ मल्टीटास्किंग। अब देखो मल्टीटास्किंग बेसिकली बहुत से लोग करते हैं, कहते हैं कि करनी चाहिए, बहुत से लोग कहते हैं नहीं करनी चाहिए। देखो मैं कहता हूँ ये आप पे डिपेंड करता है। मेरा मानना तो ये है कि करनी चाहिए। फॉर एन एग्जांपल अभी मैंने जगलिंग ऑफ सब्जेक्ट का आपको एग्जांपल दिया। एक्चुअली इसका सही एग्जांपल मल्टीटास्किंग का यही है कि आपने एक साथ कई सारे सब्जेक्ट पढ़े, लेकिन अगर देखा जाए तो आपने वो एक साथ नहीं पढ़े। आपने पहले मैथ्स पढ़ा, फिर थोड़ा टाइम दिया, फिर chemistry पढ़ी, फिर थोड़ा टाइम दिया, फिर फिजिक्स पढ़ी, तो आपने एक तरह से उनकी जगलिंग कर ली। तो ये मल्टीटास्किंग भी हो गया कि भाई आपने जो है अलग अलग सब्जेक्ट भी पढ़ लिए। और इसके साथ में मल्टीटास्किंग का मतलब ये थोड़े ना है कि भाई एक हाथ से आप मैथ्स निकाल रहे हो, दूसरे हाथ से सामने आप chemistry के फॉर्मूले याद कर रहे हो या chemistry की इक्वेशन याद कर रहे हो। नहीं, मल्टीटास्किंग का मतलब ये है कि भाई एक ही दिन में आपने अलग अलग टाइम पे अलग अलग सब्जेक्ट को पढ़ा, राइट। ये है मल्टीटास्किंग। एक काम पूरा हुआ, थोड़ा सा रुके, दूसरे काम में लगे, फिर रुके, फिर तीसरे काम में लग गए। भाई जैसे इलॉन मस्क करते हैं, कुछ दिन एक कंपनी पे ध्यान देते हैं, कुछ दिन दूसरी कंपनी पे ध्यान देते हैं, फिर कुछ दिन तीसरी कंपनी पे ध्यान देते हैं। ऐसे इलॉन मस्क करते हैं, राइट। तो जब इलॉन मस्क कर सकते हैं इतने बड़े दुनिया के ह्यूमन बीइंग, तो आपको तो सिर्फ पढ़ाई करनी है यार। तो मल्टीटास्किंग का सही यूज़ करना सीखो। इसके बाद गाइस जो हमारा नेक्स्ट टिप है वो है include the habit of making your own notes by your hand. देखिए गलती क्या होती है स्टूडेंट्स की कि वो दूसरों से नोट्स लेते हैं पेपर से पहले और उनको याद करने लगते हैं।
अब देखो, हमेशा याद रखना लाइफ में, मैं ये बार बार कहता हूँ, हर वीडियो में मैं ये टिप इंक्लूड करता हूँ कि आपके जो नोट्स हैं वो आपके खुद के हाथों से बने हुए होने ही चाहिए, क्योंकि जो नोट्स होते हैं ना हमारे, वो हमारे सबसे इंपॉर्टेंट टूल होते हैं। और मैं हमेशा कहता हूँ कि नोट्स का एक्सट्रैक्शन करो, नोट्स को जो है छोटा करो। आपने अगर किसी से नोट्स लिए भी है ना, तो अपने अलग नोट्स बनाओ और कोशिश करो उनको जितना छोटा और जितना टू the point रख सकते हो उतना अच्छा। आपको करना है आइडियली ये चाहिए कि दूसरों के नोट्स को पढ़ के समझना चाहिए और फिर अपने उनसे पॉइंट बना के लिख लेने चाहिए, जिनको आप exam से पहले दिन देख के जाओ, जो है exam में अगले दिन जा सको। तो उसमें क्या होगा ना कि आप जब जाओगे तो आप बजाय उनको रटने के आप सिंपली उनको समझ के जाओगे और आपने जो अपनी लैंग्वेज में अपने नोट्स बना रखे होंगे उनमें से जब आप चीज़ें पढ़ के जाओगे तो आसानी से आपको याद भी रहेंगे और आप अच्छे से बहुत ही अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करके exam में लिख के आओगे और गारंटेड आपके अच्छे मार्क्स भी आएंगे। तो इस चीज़ को ध्यान रखो, अपनी लैंग्वेज में अपने नोट्स बनाओ और उनका यूज़ करो। इसके बाद गाइस जो हमारी नेक्स्ट टिप है वो है टेस्ट योरसेल्फ रेगुलरली। अब देखो, हमेशा अपना सेल्फ असेसमेंट करना इंपॉर्टेंट होता है। टाइम टाइम पे अपने आप को टेस्ट करना बहुत ज़रूरी है। याद रखना, जो लोग लाइफ में कुछ बड़ा करते हैं, अच्छा करते हैं या अच्छे मार्क्स लाते हैं, टॉपर होते हैं, वो अपना टेस्ट खुद लेते रहते हैं, राइट। आजकल तो आपके पास ऑनलाइन एप्लीकेशन है, ऑनलाइन वेबसाइट है जिनमें आप आसानी से टेस्ट दे सकते हो। कुछ में तो सौ दो सौ रुपये में आप इतने सारे टेस्ट खरीद सकते हो। तो बहुत तरीके हैं यार, टेस्ट दो, ऑनलाइन टेस्ट दो, और भी इतनी सारी चीज़ें हैं, ये सब करो जिससे कि आप फाइनली अच्छे मार्क्स ला सको। देखो, टेस्ट देने का फ़ायदा ये होता है सेल्फ असेसमेंट का कि जब आप मान लो फॉर एन एग्जांपल आप टेस्ट देने जा रहे हो या आपका exam है, आप exam देने जा रहे हो, तो जब आप एक ही बार exam दोगे तो आपको थोड़ा डर सा लगेगा। लेकिन अगर आपने exam जैसे टेस्ट बहुत दे रखे होंगे, आप उसी सिनेरियो में जिस सिनेरियो में आपको exam में बैठना है, तीन घंटे लगातार बैठ के पेपर करना है या जितने भी घंटे का है, अगर आपने उसी को ही पचास बार या दस बार पंद्रह बार किया होगा exam से पहले तो आपको हैबिट पड़ जाएगी। फिर जब आप exam में जाओगे ना तो आपको डर नहीं लगेगा। इसलिए मॉक टेस्ट वगैरह होते हैं, मॉक इंटरव्यू होते हैं, क्योंकि आदमी की हेजिटेशन खत्म हो जाती है तो उसके अंदर एक कॉन्फिडेंस आता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट है कि आप जो है अपना टेस्ट वगैरह रेगुलरली अपने आप के लेते रहो खुद ही या दूसरी जगह ऑनलाइन देते रहो टेस्ट। नेक्स्ट जो गाइस हमारा पॉइंट है वो है रीड आउट लाउड, जोर से आप बोल बोल के पढ़ो। देखो, आप देखना काफ़ी बार जो लोग याद कर पाते हैं ना चीज़ों को, वो ज़ोर से बोल बोल के बहुत पढ़ते हैं। मैंने देखा है ऐसे भी लोग जो एक बारी में पेज को पढ़ के याद कर लेते हैं। तो मैंने काफ़ी बार ये नोटिस किया है एक, एक सिमिलैरिटी कि वो लोग ज़ोर से बोल बोल के पढ़ते हैं। तो उसमें क्या होता है ना कि एक तो माइंड फोकस्ड रहता है ज़ोर से बोल के पढ़ने में, आराम से बोल के पढ़ोगे ऐसे तो क्या होगा कि माइंड नींद आने लगेगी, आसपास की चीज़ों पर फोकस जाएगा। लेकिन जब ज़ोर से बोल के पढ़ोगे तो फोकस पूरा आपके पढ़ाई पर रहेगा और वो चीज़ें आपको, आपको खुद भी सुनती रहेंगी और उसे आप कहीं ना कहीं सबकॉन्शियसली अंदर तक जाके वो आपको याद भी हो जाएगा। तो स-, अ, ज़ोर से बोल के पढ़ो, रीड आउट लाउड मैं ये कहना चाहूँगा। इसके बाद गाइज हमारी जो नेक्स्ट टिप है वो है टेक रेगुलर ब्रेक्स। देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं बार बार ये चीज़ कहता हूँ कि आपको बीच बीच में ब्रेक लेते रहने चाहिए। अपने मन को दुश्मन मत बनाओ, अपना अपने मन को अपना दोस्त बनाओ। अगर आप उसको पढ़ाई करवा रहे हो तो बीच में जब वो कहे थोड़ा सा ब्रेक ले लो तो ले लो यार, दो मिनट के लिए फेसबुक चलानी चला लो, ठीक है। कभी पुशअप लगा लिया, कभी कुछ चाय पी ली, कभी थोड़ा सा रिलैक्स कर लिया, कभी कुछ खेल लिया।
इस तरह से बीच बीच में पढ़ाई के ब्रेक भी लेते रहो। ओके सो गाइस, ये थे कुछ सात हमारे जो है टिप्स जिनकी हेल्प से आप मोर प्रोडक्टिविटी के साथ स्टडी कर पाएंगे। उम्मीद है मुझे वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो लाइक करें, शेयर करें। ऐसी ही और इंपॉर्टेंट अपडेट्स के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। और चलिए मैं मिलता हूँ आप सभी से एक और नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।